Hello friends, welcome to SSC coaching centre. दोस्तों आज की वीडियो में बात करेंगे टाइम एंड वर्क के प्रश्नों की, और ये प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है और आपको दोस्तों एक ही ट्रिक से सभी प्रश्नों को सॉल्व करना सिखाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न है आपका, ए एक काम को छः दिन में तथा बी नौ दिन में कर सकता है। जो दोस्तों आपका ए है वो एक काम को छः दिन में कर सकता है और जो बी है उसे नौ दिन में कर सकता है उसी काम को। ठीक है, अब देखिए ए कर सकता है छः दिन में, बी कर सकता है नौ दिन में, लेकिन काम है कितना? आप बोलेंगे काम तो पता ही नहीं है कितना है, तो नहीं पता है तो उसके लिए क्या आप करेंगे, इस छः का इस नौ का आप एलसीएम लीजिए, आपको टोटल काम पता चल जाएगा कितना है। छः का नौ का एलसीएम कितना आएगा, अठारह। छः से भी अठारह कटेगा, नौ से भी। अब मैं छः से जब अठारह कटाऊंगा तो छः त्रिक का अठारह, नौ से अठारह कटाऊंगा नौ दूने का अठारह। इसका मतलब ये है ए आपका छः दिनों में कर रहा है काम को, ए आपका छः दिन में कर रहा है, तो एक दिन में कितना करेगा, तीन। भाई ये एक दिन का काम है, एक दिन में तीन करेगा तभी तो छः दिन में अठारह कर पाएगा। बी आपका एक दिन में नौ, एक दिन में दो काम करेगा तभी तो आपका नौ दिन में अठारह काम करेगा। तो ए का एक दिन का काम तीन, बी का एक दिन का काम दो, एक दिन का काम निकाल लिया ये हमने। ठीक है, अब क्या कह रहा है प्रश्न में, आगे पढ़िए। दोनों मिलकर उस काम को कितने दिनों में पूरा करेंगे? दोनों मिलकर के, दोनों मिलकर के एक दिन में कितना काम करेंगे? ए करेगा एक दिन में तीन, बी करेगा एक दिन में दो, दोनों मिलकर के एक दिन में कितना काम करेंगे, पांच। टोटल काम कितना है, अठारह। दोनों मिलकर के एक दिन में पांच करेंगे तो अठारह को कितने समय में कर लेंगे, पांच त्रिक का पंद्रह, तीन बचेगा नहीं जाएगा, दशमलव तीस हो जाएगा, पाँच छिक्के तीन, तीन दशमलव छः दिन में कर लेंगे दोनों मिलकर के उस काम को, तीन दशमलव छः दिन। पी सी ऑप्शन हो जाएगा आपके क्वेश्चन का सही आंसर। उम्मीद करता हूं दोस्तों सभी को प्रश्न बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा, किसी को भी प्रश्न में कोई भी डाउट नहीं होगा। ठीक है, अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है ए एक काम को पंद्रह दिनों में, जो आपका ए है वो एक काम को कितने दिनों में, पंद्रह दिन में कर सकता है, और बी कितने दिन में कर सकता है दोस्तों, बी कर सकता है बीस दिन में। ठीक है, बीस दिन में कर सकता है। वे चार दिनों तक एक साथ काम करते हैं, तो अब काम का कितना भाग बचा हुआ है। सबसे पहले तो मैंने क्या बताया आपको, टोटल काम नहीं पता है तो दोनों का एलसीएम ले लो, टोटल काम पता चल जाएगा आपको। ठीक है, दोनों का एलसीएम लेंगे, पंद्रह का बीस का एलसीएम लेंगे कितना आएगा, साठ आएगा। पंद्रह से साठ को काटेंगे चार बार में, बीस से साठ को काटेंगे तीन बार में। इसका मतलब क्या है, ये इनका एक दिन का काम है। भाई ए आपका पंद्रह दिन में कर रहा है साठ काम, पंद्रह दिन में काम को खत्म कर रहा है, तो एक दिन में इसका मतलब कितना काम कर रहा है वो चार। बी आपका एक दिन में कितना कर रहा है, तीन काम कर रहा है। ठीक है, वे चार दिनों तक एक साथ काम करते हैं, चार दिनों तक एक साथ, तो एक दिन में ये मिलकर के कितना करेंगे, चार और तीन सात काम करेंगे एक दिन में। एक दिन में दोनों मिलकर सात करेंगे और चार दिनों तक इन्होंने काम किया तो एक दिन में सात, तो चार दिन में कितना, चार सत्ते अट्ठाईस काम इन्होंने चार दिन में खत्म कर लिया। पूछ रहा है अब काम का कितना भाग बचा हुआ है। देखिए टोटल काम था आपके पास साठ, साठ में से आपने काम खत्म कर दिया अट्ठाईस, तो बचा कितना, बत्तीस काम बचा। कितना काम बचा दोस्तों, बत्तीस काम बचा। कितने में से बचा, साठ में से बचा। यही तो पूछ रहा है कि कितना काम बचा हुआ है। कटा लीजिए, चार से कटाऊंगा चार अट्ठे बत्तीस, चार से कटाऊंगा चार से पंद्रह बार में साठ कट जाएगा, आठ बट्टे पंद्रह भाग आपका बचा हुआ है काम का। ये आपका आंसर हो गया आठ बट्टे पंद्रह, पहले ऑप्शन में दे रखा है, ये आपके प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा। उम्मीद करता हूं सभी की समझ में अच्छे से प्रश्न आ गया है। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, ए एक जमीन का दो बट्टे पाँच भाग छः दिनों में और बी जमीन का एक बट्टे तीन भाग दस दिनों में काट सकता है। ए और बी एक साथ काम करके चार बट्टे पाँच भाग जमीन को कितने दिनों में काटेंगे? देखिए आपका जो ए है, ठीक है, आपका जो ए है वो दो बट्टा पाँच भाग, कितना, दो बट्टा पाँच भाग कितने दिन में काट रहा है, छः दिन में, ठीक है। और जो आपका बी है वो आपका दोस्तों एक बट्टा तीन भाग कितने दिनों में काट रहा है, दस दिन में। अब इसको सॉल्व कर लेंगे आप, देखिए दो से कटा दूंगा छः को तीन बार में, पाँच का तीन से मल्टीप्लाई पंद्रह, ठीक है, तीन का दस से मल्टीप्लाई कितना हो जाएगा, तीस हो जाएगा। तो इसका मतलब क्या है, ए कितने दिन में काट रहा है, पंद्रह दिन में, बी कितने दिन में काट रहा है, तीस दिन में। टोटल दोनों का एलसीएम ले लीजिए, कितना हो जाएगा, पंद्रह तीस का एलसीएम तीस ही हो जाएगा। पंद्रह से काटेंगे तीस को दो बार में कटेगा, तीस से काटेंगे एक बार में कटेगा। तो ए का एक दिन का काम दो, बी का एक दिन का काम एक। अब देखिए प्रश्न में क्या कह रहा है, ए और बी एक साथ काम करके चार बट्टे पाँच भाग जमीन को, देखिए टोटल काम आपके पास कितना है, तीस है, लेकिन तीस काम आपको नहीं करना, टोटल भाग आपको नहीं काटना, टोटल का कितना काटना है, चार बट्टे पाँच भाग काटना है, ठीक है। तो टोटल का कितना, चार बट्टे पाँच, तीस है टोटल, तीस का हमको चार बट्टे पाँच भाग काटना है। तो पाँच से काटूंगा मैं छः बार में, छः चौक के कितना, चौबीस। तो हमको जो काटना है, ए और बी को जो काटना है वो चौबीस काटना है, तीस नहीं काटना, क्योंकि चार बट्टे पाँच भाग काटने की बात कर रहा है। अब देखिए दोनों मिलकर के बात करें तो दोनों मिलकर एक दिन में कितना काटेंगे, तीन काटेंगे, और काटना है कितना, चौबीस। एक दिन में तीन काट रहे हैं तो चौबीस को कितने में काटेंगे, तीन अट्ठे चौबीस, आठ दिन में काटेंगे। आठ कहाँ दे रखा है आपके सी ऑप्शन में, ये आपके प्रश्न का सही आंसर हो गया। उम्मीद करता हूं दोस्तों सभी को प्रश्न बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा, किसी को भी प्रश्न में कोई भी डाउट नहीं होगा, ठीक है। अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, ए एक काम को 18 दिनों में खत्म करता है। जो आपका दोस्तों ए है वो एक काम को कितने समय में, 18 दिन में। बी उसी काम को ए द्वारा लिए गए समय के आधे समय में खत्म कर सकता है। जो आपका बी है वो कह रहा है कि बी उसी काम को ए द्वारा लिए गए समय के आधे समय में पूरा खत्म कर सकता है। ए के जो समय लिया है उसके आधे समय में, ए ने कितना समय लिया अठारह दिन का, तो बी कितने में कर लेगा, उसके आधे समय नौ दिन में कर लेगा, ठीक है। दोनों का एलसीएम ले लीजिए, कितना आ जाएगा अट्ठारह।
अठारह से काटेंगे अठारह को एक बार में कटेगा, नौ से कटाएंगे अठारह को दो बार में कटेगा। इसका मतलब ए आपका एक दिन में एक काम करता है, बी एक दिन में दो काम करता है। अब जो प्रश्न में पूछा गया है उस पर ध्यान दीजिए। प्रश्न में पूछ रहा है एक साथ काम करके वे दोनों एक दिन में कितना भाग काम खत्म करेंगे। दोनों मिलकर के एक दिन में कितना करेंगे, तीन करेंगे। कितना करेंगे एक दिन में, तीन काम करेंगे। कितने में से, अठारह में से करेंगे, क्योंकि अठारह काम है। एक दिन में कितना करेंगे, तीन करेंगे, तो एक दिन का ही तो पूछ रहा है, तो तीन बट्टे अठारह हो जाएगा सही आंसर। कटा लीजिए, तीन एक कम तीन, तीन छिक्के अठारह, एक बट्टे छः आपका आंसर आ गया। एक बट्टे छः दे रखा पहले ही ऑप्शन में, ये आपके प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा। सबकी समझ में दोस्तों बात आ गई। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है ए और बी किसी काम को बारह दिनों में कर सकते हैं। दोस्तों ए प्लस बी किसी काम को कितने दिन में, बारह दिन में कर सकते हैं। बी और सी उसी काम को पंद्रह दिन में कर सकते हैं। बी प्लस सी उसी काम को पंद्रह दिन में कर सकते हैं, ठीक है। फिर कह रहा है सी और ए उसी काम को बीस दिन में कर सकते हैं। सी प्लस ए उसी काम को बीस दिन में कर सकते हैं। लेकिन काम है कितना टोटल नहीं पता, तो आप क्या करेंगे, एलसीएम ले लीजिए ना, वही तो मैं आपको बता रहा हूँ। तीनों का एलसीएम ले लेंगे, कितना आ जाएगा साठ। बारह से कटाइए साठ को कितनी बार में कटेगा, बारह पच्चीस साठ पाँच बार में, पंद्रह से कटेगा चार बार में, बीस से कटेगा तीन बार में, ठीक है। यहाँ तक बात समझ में आ गई। अब आपको करना क्या है, देखिए यहाँ पर ध्यान से जब आप देखेंगे तो आप देखेगा ए और ए दो ए है, बी और बी दो बी है, सी और सी दो सी है। तो मैं दो ए लिखूंगा, दो बी लिखूंगा, दो सी लिखूंगा, फिर सब में से क्या होगा, दो कॉमन आ जाएगा बाहर। तो मैं क्या करूंगा, दो कॉमन ले लेता हूं बाहर, अंदर क्या बचेगा, A plus B plus C बचेगा। क्लियर, इतना बात क्लियर। अब यहां पर देखिए आपसे प्रश्न में क्या पूछा है, ए बी सी एक साथ काम करके वे कितने दिनों में काम खत्म करेंगे, एक साथ काम करके। तो यहां पर एक साथ मिला दीजिए, ठीक है, पाँच चार नौ तीन कितना, बारह, ठीक है, एक साथ मिलकर के बारह दिन में करेंगे, ठीक है, बारह काम करते हैं एक दिन में। तो देखिए यहाँ से ये दो से ये बारह कट जाएगा कितने बार में, छः बार में। तो ए बी सी तीनों का मिलकर के कितना आया है, छः आया है। टोटल काम है कितना, साठ। भाई तीनों मिलकर के एक दिन में कितना कर रहे हैं, छः कर रहे हैं, तो साठ को कितने में करेंगे, दस दिन में कर देंगे, ये आपका आंसर आ जाएगा। कितने दिन में खत्म करेंगे, दस दिन में। सी ऑप्शन आपके प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा। उम्मीद करता हूं कि सभी की समझ में प्रश्न अच्छे से आ गया होगा, किसी को भी प्रश्न में कोई डाउट नहीं होगा। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है आपका, ए एक काम को चार घंटे में कर सकता है। जो आपका दोस्तों ए है वो एक काम को चार घंटे में कर सकता है। बी और सी इसी काम को तीन घंटे में कर सकते हैं। बी और सी इसी काम को तीन घंटे में करेंगे।
ए और सी दो घंटे में करेंगे, ए प्लस सी इसी काम को कितने में करेंगे, दो घंटे में करेंगे। तो बी अकेला इस काम को कितने दिनों में करेगा? सबसे पहली बात तो आपको काम नहीं पता है तो इनका एलसीएम ले लीजिए, आपको टोटल काम मालूम होगा। चार तीन दो का एलसीएम कितना आ जाएगा, बारह। चार से काटेंगे बारह को तीन बार में, तीन से काटेंगे बारह को तीन चौके बारह चार बार में, दो से काटेंगे छः बार में। इतनी बात समझ में आ गई। अब आपको एक बात यहाँ पर ध्यान रखिए, ए का एक दिन का काम कितना है, तीन। ये तो ए का है अकेले का, ठीक है, ए का अकेले का है एक दिन का काम तीन। बी और सी दोनों का एक दिन का काम चार, किस किस का दोस्तों, यहां पर मैं लिखूं बी प्लस सी दोनों का काम चार, ठीक है, बी और सी का। और ए और सी का दोनों का एक दिन का काम कितना, छह, किस किस का, ए प्लस सी का, ठीक है। अब यहां पर मैं आपको अच्छे से समझा देता हूं। ए का एक दिन का काम कितना है, तीन है, ए का एक दिन का काम तीन, तो यहां पर भी ए का एक दिन का काम कितना हो जाएगा, तीन हो जाएगा। इतनी बात क्लियर है। और ए और सी दोनों का काम कितना है, छह, भाई दोनों का छह है, ए का अकेले का तीन तो बी का भी तीन, सी का भी तो तीन हो जाएगा, तभी तो दोनों मिलकर के छह होगा ये। ठीक बात समझ में आई। अब बी और सी का काम कितना है, बी और सी का एक दिन का काम चार, ठीक है, दोनों का एक दिन का काम चार, सी का तीन है तो यहां भी सी का कितना तीन हो जाएगा, भाई दोनों का चार है, सी का अकेले का तीन तो बी का एक हो जाएगा, तभी तो दोनों मिलकर के ये चार हो जाएगा। इतनी बात दोस्तों समझ में आई। आपसे जो प्रश्न में पूछा था उस पर ध्यान दीजिए। बी अकेला इस काम को कितने दिनों में करेगा, भाई बी अकेला इस काम को एक दिन में कर रहा है ना, बी का एक दिन का काम कितना है, एक है, टोटल काम उसे कितना करना है, बारह करना है। एक दिन में एक करता है तो बारह को कितने दिन में करेगा भाई, बारह दिन में करेगा कि नहीं करेगा? ये आपका आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन। उम्मीद करता हूं कि सभी की समझ में प्रश्न बहुत अच्छे से आ गया होगा, किसी को भी कोई समस्या कोई डाउट नहीं होगा। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, ए एक काम को छह दिनों में खत्म करता है। जो आपका ए है वो एक काम को दोस्तों कितने दिनों में खत्म कर देता है, छह दिनों में। बी उसी काम को बारह दिनों में करता है, जो बी है आपका उसी काम को बारह दिनों में करता है। अगर दोनों को आप एलसीएम ले लेंगे तो आपको काम पता चल जाएगा कितना है, बारह। छह से काटेंगे बारह को दो बार में, बारह से काटेंगे बारह को एक बार में कटेगा, ठीक है। बारह दिनों में खत्म करता है आपका बी। आगे क्या कह रहा है, यदि दोनों साथ मिलकर काम करके काम खत्म करते हैं तो ए ने कितना काम किया। भाई पहले दोनों को साथ मिलकर काम को खत्म करवा दीजिए। दोनों साथ मिलकर के एक दिन में कितना करेंगे, ए का एक दिन का काम दो, बी का एक दिन का एक, दोनों मिलकर एक दिन में कितना काम करेंगे, तीन। काम करना है कितना, बारह टोटल। एक दिन में तीन कर रहे हैं तो बारह को कितने में करेंगे, चार दिन में बारह काम खत्म करेंगे। भाई दोनों मिलकर काम को चार दिन में खत्म कर देंगे, लेकिन ये पूछ रहा है कि ए ने उसमें से कितना काम किया।
ए एक दिन में कितना काम करता है दोस्तों? दो काम करता है, ठीक है। दोनों ने मिलकर के काम खत्म किया कितने दिन में? चार दिन में। टोटल काम था कितना? बारह था। कटा लीजिए, आपका आंसर आ गया। ठीक है दोस्तों, बात समझ में आई। आप इसको सॉल्व करेंगे, आपके प्रश्न का आंसर आ जाएगा। देखिए कैसे आ जाएगा, मैं इसे कटाऊंगा, इसे जब मैं कटाऊंगा तो ये कटेगा चार त्रिका बारह, ऊपर कितना बचेगा दो बट्टे में कितना तीन, दो बट्टे तीन इस प्रश्न का सही आंसर है। ठीक है, ए ने कितना काम किया? दो बट्टे तीन, दो बट्टे तीन बी ऑप्शन में है, ये सही हो जाएगा। अगर आपसे ये पूछ रहे, एक ही जगह ये पूछ लेता कि बी ने कितना काम किया, तो बी एक दिन में कितना काम कर रहा है? एक कर रहा है, उसे लिखेंगे। काम कितने दिन में खत्म हुआ? चार दिन में, उसे लिखेंगे। बटे में लिखेंगे जो टोटल काम था बारह, तो चार त्रिक का बारह, एक बट्टे तीन। बी ने कितना काम किया? एक बट्टे तीन काम किया बी ने। उम्मीद करता हूं कि सभी के समझ में दोस्तों बहुत अच्छे तरीके से प्रश्न आ गया होगा, किसी को भी प्रश्न में कोई भी डाउट नहीं होगा। ठीक है दोस्तों, अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, ए और बी मिलकर एक काम को दस दिनों में कर सकते हैं। देखिए ए प्लस बी दोनों मिलकर के एक काम को दस दिन में ख़त्म कर सकते हैं। ठीक है, ए अकेला उस काम को तीस दिन में कर सकता है, ए अकेला उस काम को तीस दिन में कर सकता है, तो बी अकेले उस काम को कितने दिनों में करेगा? पहले तो इनका एलसीएम ले लेंगे तो आपको एलसीएम मालूम हो जाएगा तीस, दस से काटेंगे तीन बार में, तीस से काटेंगे एक बार में। अब यहाँ पर समझिए प्रश्न को अच्छे से। ए और बी का दोनों का एक दिन का काम कितना? तीन। ए का अकेले का एक दिन का काम कितना? एक है। ठीक है, ए और बी का दोनों का एक दिन का काम कितना? तीन, और ए का अकेले का एक है। तो देखिए ए का अकेले का एक है, दोनों का तीन है, ए का एक है तो बी का कितना हो जाएगा काम? दो हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा? तभी तो दोनों का मिलाकर के तीन काम हो रहा है एक दिन का। भाई ए एक दिन में एक काम कर रहा है, आपको पता है, बी कितना करेगा? फिर दो करेगा कि नहीं करेगा? आप कहेंगे बिल्कुल करेगा। तो बी अकेले उस काम को कितने दिनों में करेगा? काम है कितना टोटल? तीस, जो एलसीएम होता है वही तो टोटल काम होता है। बी एक दिन में दो करता है तो तीस को करने में कितना समय लगेगा? पंद्रह दिन का समय लगेगा। ये आपका आंसर आ गया पंद्रह दिन। सी ऑप्शन में दे रखा है, ये आपके प्रश्न का बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों सभी को प्रश्न अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा, किसी को भी प्रश्न में कोई डाउट कोई समस्या नहीं होगी। ठीक है दोस्तों, वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।